चंपा फूलों की महग से महगती, मोक्ष स्वर्ण चंपा अधुर्बती भगवान जगनाथ को अलग-अलग वेशों में उनके भक्तगाण सुशोवित करते हैं एक प्रकार जहां साल के 12 महीने में 13 पर्व भगवान जगनाथ के लिए अनुष्टित होते हैं श्री मंदिर में ठीक उसी प्रकार वे 56 प्रकार के भोगों का सेवन अलग-अलग समय में, अलग-अलग रूपों में करते हैं उसी तरह से भगवान जगनात को रसिक्ष रोमणी कहा जाता है और वे बड़े शौकीन है अलग-अलग परिधानों में अपने आपको सजाने का इसलिए उनके भक्त अलग-अलग 36 प्रकार के विशों में उन्हें अलग-अलग मौकों पर सुशोवित करते है भगवान जगनात को ऐसा माना गया है कि वे विश्णू के अवतार है और विश्णू के अलग-अलग जो दस रूप हैं उन दस रूपों में भगवान जगनात अपने श्री मंदिर के अलग-अलग आउसरों पर उत्सों में सजाए जाते है खास करके जो कुछ विशेश पर्व और तेवार होता है जिनमें उनको अलग-अलग रूपों में सजा जाता है उसमें कुछ जो उनके वेश है वह नागारजुन वेश है नागारजुन वेश में भगवान जगनात एक योधा एक वीर एक पराक्रमी की रूप में सुशोभीत होते हैं नाराण रूप एक उनका होता है उस नाराण रूप में भगवान जगनात इश्वर के उस रूप में होते हैं जिसको देख करके लगता है कि बिलकुल भगवान विश्णों का नाराण रूप भगवान जगनात है कालिया दलन रूप भी है जिस तरह से कालिया सांप की उपर बैठ कर भगवान कृष्ण ने उस पर विजय पाई थी उसी तरह से भगवान जगनात को कालिया दलन वेश में शुशजित किया जाता है भगवान जगनात का एक वेश बड़ सिंगार वेश होता है और यह बड़ सिंगार वेश उडिशा में बड़ा ही लोक प्रिय है और यह वेश मंदिर में इसे देखने के लिए हजारों लाखों शद्धालों भक ललाईत रहते हैं कि भगवान जगनात अपने बड़ शिंगार वेश में कब सुशोवित हो रहे हैं भगवान जगनात का वेश गज वेश भी है जसका रूप देवस्नान पुरुनिमा के दिन देखने को मिलता है भगवान जगनात हर तरह से आपने भक्तों के लिए जिस तरह से उनको सहयोग करते हैं उनके लिए अवैदान देते हैं उसी तरह के रूप भगवान जगनात के अलग-अलग विशों के रूप में श्री मंदिर में रत्न वेदी पर देखने को मिलता है भगवान जगनात के अलग रूपों में एक निसिंग रूप भी है निसिंग रूप में भी भगवान जिस तरह से निसिंग का रूप धारण कर वद किये थे हिरन कश्चप का वह रूप भी भगवान जगनात धारण करते हैं आज मंदिर प्रशाषन की ओर से प्रकाशित उनके वेशों की जो पुस्तक सामने आई है उसके आधार पर भगवान जगनात को कुल 36 अलग अलग वेशों में अलग अलग उत्सों पर सजाया जाता है